सबसे बेस्ट और टेस्टी चिकन स्टार्टर की रेसिपी बनाते हैं मलाई चिकन टिक्का। नर्म मुलायम बोटियों वाली मलाईदार बड़ी ही मज़ेदार ये चिकन टिक्का की रेसिपी बनकर रेडी होती है। तो सबसे पहले चिकन लेते हैं साढ़े सात सौ ग्राम। मैंने ये चिकन ब्रेस्ट का बोनलेस लिया हुआ है, आप चाहें तो लेग पीस का बोनलेस भी ले सकते हैं। इसकी इस तरह से पतली और बड़ी बोटियां बनाकर रेडी रखते हैं। अब इसे मैरिनेट करने के लिए इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, नींबू का रस डाल देंगे इसमें दो चम्मच, नमक ऐड कर लेते हैं चिकन के हिसाब का। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसे मैरिनेट करने के लिए रख देते हैं कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रिज में। अब मलाई चिकन टिक्का के लिए एक पेस्ट बनाना है, जिसके लिए हम लेंगे बारह से पंद्रह काजू। काजू को मैंने करीब आधे घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो कर लिया हुआ है। दो डाल लेते हैं इसमें चीज़ क्यूब। आधे कप दही का मैंने पानी अच्छी तरह से निचोड़ लिया है, इसे भी डाल देते हैं। Fresh Cream इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप, या फिर आप घर के दूध की मलाई भी इसमें डाल सकते हैं। अब बिना पानी इसमें ऐड किए हम इसका अच्छा सा एक पेस्ट बना लेते हैं ग्राइंड करके। तो मलाई चिकन टिक्का के लिए ये वाइट पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। अब चिकन की तरफ आते हैं। चिकन अच्छी तरह से मैरिनेट हो गया है। अब इसमें हमें ये पेस्ट डाल देना है जो हमने रेडी किया हुआ है। सारा पेस्ट इसमें डालने के बाद हम इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच हरी मिर्चों का पेस्ट। आप अपने टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च इसमें डाल सकते हैं। बारीक चॉप किए हुए धनिया की पत्तियां नहीं, डंडियां डालेंगे दो बड़े चम्मच, इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। आधा चम्मच डालेंगे हरी इलायची का पाउडर। बस थोड़ा सा मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ, करीब एक चौथाई चम्मच। ज़्यादा फ्लेवर मलाई टिक्का में हरी इलायची का होता है। एक चम्मच डालेंगे सफ़ेद मिर्चों का पाउडर या फिर काली मिर्चों का पाउडर भी आप डाल सकते हैं। आधा चम्मच है ज़ीरे का पाउडर। एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे बाइंडिंग के लिए, ताकि मसाले अच्छी तरह से टिक्का के ऊपर चिपके रहें। अब चिकन को फिर से हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे करीब आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद हम इसे स्कूअर स्टिक्स पर चढ़ा लेंगे। तो इस तरह से मेटल के स्कूअर स्टिक्स मैं ले रही हूँ। आप चाहे तो इसे पतले स्कूअर स्टिक्स या फिर बैम्बू स्टिक्स पर भी लगा सकते हैं। तो सारा चिकन का टिक्का स्कूअर स्टिक्स पर लगाने के बाद मैं इसे कोयले के ऊपर तंदूर कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे नॉन स्टिक पैन पर पकाकर इसमें कोयले का धुआं भी दे सकते हैं। बिल्कुल तंदूर जैसा फ्लेवर आपको मिलेगा। थोड़ा थोड़ा सा बटर लगाकर हम इसे दोनों तरफ से अच्छी तरह से पका लेते हैं। चिकन पक जाए और इस पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद हम इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी, खुशबूदार, क्रीमी मलाई चिकन टिक्का बनकर रेडी हो गया है। इस ज़बरदस्त जायकेदार मलाई चिकन टिक्का की रेसिपी को आप हरी चटनी और सैलेड के साथ सर्व कर लीजिए।